So Redmi 9 Prime और Redmi 9 के बाद आज Redmi 9A launch कर दिया गया है अंडर 8000 में। आज हम Redmi 9A, Redmi 9 और Redmi 9 Prime के बीच स्पेसिफिकेशन बेस्ड कंपैरिजन करने वाला हूं। देखेंगे तीनों में से कौन सा फोन आपको प्राइस के हिसाब से बेहतर specs प्रोवाइड करता है और साथ ही ये भी देखेंगे तीनों में से कौन सा फोन आपको अपने बजट के हिसाब से खरीदना चाहिए। तो वीडियो को आप अंत तक देखते रहें, बिना देरी किए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे तीनों फोन के कैमरे की। तो Redmi 9 Prime में आपको क्वाड रियर कैमरा मिलता है f1.8 aperture के साथ, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल, 5 मेगापिक्सल का माइक्रो सेंसर और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर। फ्रंट में सेल्फी के लिए 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है f2.0 aperture के साथ। Redmi 9 और Redmi 9A में आपको डुअल रियर कैमरा मिलता है, 13 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा और दूसरा 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर। Redmi 9 और Redmi 9A के फ्रंट में 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है f2.0 aperture के साथ। 1080p video recording का सपोर्ट तीनों फोन के फ्रंट और रियर कैमरे में मिलता है। तो कैमरे के मामले में Redmi 9 Prime आगे निकल जाता है। अब तीनों फोन के डिस्प्ले को देखें तो Redmi 9 Prime में आपको 6.53 inch full HD plus IPS dot notch display मिलता है। गोरिल्ला ग्लास 3 के प्रोटेक्शन के साथ 89% screen to body ratio, 20:9 aspect ratio और 2340 इंटू दस सौ अस्सी पिक्सल स्क्रीन रेजोल्यूशन मिलता है। वहीं Redmi 9 और Redmi 9A में आपको 6.53 inch HD plus IPS dot notch display मिलता है। गोरिल्ला ग्लास 3 के प्रोटेक्शन के साथ 89% screen to body ratio, 20:9 aspect ratio और 1600 इंटू सात सौ बीस पिक्सल स्क्रीन रेजोल्यूशन मिलता है। अब तीनों फोन के बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो तीनों फोन में आपको पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक बॉडी मिलता है। Redmi 9 Prime का थिकनेस 9 mm है और वेट 198 ग्राम है। ये चार कलर में आता है, space blue, sunrise flare, matte black और मिंट ग्रीन। Redmi 9 और Redmi 9A का थिकनेस 9 mm है और वेट 196 ग्राम है। Redmi 9 तीन कलर में आता है, स्काई ब्लू, कार्बन ब्लैक और स्पीटी ऑरेंज। Redmi 9A भी तीन कलर में आता है, नेचर ग्रीन, सी ब्लू और मिडनाइट ब्लैक। अब देखते हैं तीनों फोन के प्रोसेसर को। तो Redmi 9 Prime में आपको MediaTek Helio G80 का चिपसेट मिलता है जो 2.0 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड और 12 नैनोमीटर आर्किटेक्चर पे बेस्ड ओक्टा कोर प्रोसेसर है। ARM Mali G52 MC2 GPU यहाँ आपको मिलता है। Redmi 9 में आपको MediaTek Helio G35 का चिपसेट मिलता है जो 2.3 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड और 12 नैनोमीटर आर्किटेक्चर पे बेस्ड ओक्टा कोर प्रोसेसर है। IMX VRGE 8320 GPU यहाँ आपको मिलता है। वहीं Redmi 9A MediaTek Helio G25 chipset के साथ आता है जो 2.0 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड और 12 नैनोमीटर आर्किटेक्चर पे बेस्ड ओक्टा कोर प्रोसेसर है। IMX VRGE 8320 GPU यहाँ आपको मिलता है। तो प्रोसेसर के मामले में भी Redmi 9 Prime आगे निकल जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम की अगर हम बात करें, Redmi 9 Prime MIUI 11 के साथ आता है जो Android 10 पे बेस्ड है।
Redmi 9 और Redmi 9A MIUI 12 के साथ आता है, जो एंड्रॉयड 10 पे बेस्ड है। बैटरी और चार्जिंग की अगर हम बात करें तो तीनों फ़ोन में आपको पाँच हज़ार एम एच का बैटरी मिलता है। Redmi 9 Prime में आपको 18 वाट चार्ज सपोर्ट मिलता है, पर इनबॉक्स आपको 10 वाट का ही चार्जर मिलेगा। इसमें आपको टाइप सी यूएसबी केबल मिलता है। Redmi 9 और Redmi 9A में आपको 10 वाट चार्ज सपोर्ट मिलता है और इनबॉक्स भी आपको 10 वाट का ही चार्जर मिलेगा। इन दोनों फ़ोन में आपको माइक्रो यूएसबी केबल मिलता है, तो बैटरी और चार्जिंग के मामले में भी Redmi 9 Prime आगे निकल जाता है। अब तीनों फ़ोन के अदर फीचर्स की बात करें तो तीनों फ़ोन में आपको डुअल फोर जी वोल्ट का सपोर्ट मिलता है। Redmi 9 Prime और Redmi 9 में आपको फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक दोनों का ही सपोर्ट मिलता है, पर Redmi 9A में आपको सिर्फ फेस अनलॉक का ही सपोर्ट मिलता है। डेडिकेटेड SD कार्ड का सपोर्ट तीनों ही फ़ोन में आपको मिलता है। लगभग सभी सेंसर तीनों ही फ़ोन में मिल जाएंगे। IR ब्लास्टर का सपोर्ट तीनों ही फ़ोन में मिलता है। अब तीनों फ़ोन का स्टोरेज और प्राइस को देखते हैं तो Redmi 9 Prime में आपको दो स्टोरेज वेरिएंट मिलता है। पहला four G B RAM plus sixty four G B storage, जिसका प्राइस नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है, और दूसरा four G B RAM plus one twenty eight G B storage, जिसका प्राइस ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। Redmi 9 में भी आपको दो स्टोरेज वेरिएंट मिलता है। पहला four G B RAM plus sixty four G B storage, जिसका प्राइस आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है, और दूसरा four G B RAM plus one twenty eight G B storage, जिसका प्राइस नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। Redmi 9A में भी आपको दो स्टोरेज वेरिएंट मिलता है। पहला टू जी बी रैम प्लस बत्तीस जी बी स्टोरेज, जिसका प्राइस छः हज़ार सात सौ निन्यानवे रुपये है, और दूसरा three G B RAM plus thirty two G B storage, जिसका प्राइस सात हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये है। दोस्तों ये था दोनों ही फ़ोन का specs कंपैरिजन। अब बात करें तीनों में से कौन सा फ़ोन आपको अपने बजट और रिक्वायरमेंट के हिसाब से खरीदना चाहिए। अगर आपको full H D plus display, quad rear camera, 18 watt fast charging support, MediaTek G eighty का प्रोसेसर और अगर आपका बजट दस हज़ार है तो Redmi 9 Prime आप खरीद सकते हैं। पर अगर आपका बजट नौ हज़ार है और अगर आप एक नॉर्मल यूजर हैं तो Redmi 9 आप खरीद सकते हैं। और अगर आपका बजट सात हज़ार के आसपास है, दो या तीन जी बी रैम आपके लिए काफ़ी है और अगर आप एक नॉर्मल यूजर हैं तो Redmi 9A आप खरीद सकते हैं। अभी भी अगर आपको कोई सवाल पूछना है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।